नमश्कार, मैं डॉक्टर विवेक राठर, आयर्वेदिक फिजीशन. मैं पिछले 18 सालों से आयर्वेद की पदती में चिकित्सा कर रहा हूँ. आज कुछ सवालों के जवाब देने के लिए मैं आपके समक्ष पेश हुआ हूँ. स्वागत है आपका हमारे हेल्ग प्लस चैनल पे. काफी समय से मैं देख रहा हूँ कि कुछ पेशन्स में, कुछ लोगों में कुछ जिग्यासा सी होती है, कुछ डाउट्स होते हैं, कुछ रियूमर्स होते हैं, जिन सवालों का वो जवाब पूछना चाहते हैं, उनके उनको सही तरीके से जवाब नहीं मिल पाते हैं, आज मैं आपके सामने इसी लिए हूँ कि जो लोगों की कुछ भ्रान्तिया हैं, कुछ रियूमर्स हैं, उनका सही जवाब दे सके हैं. जैसा कि आपने बताया कि आप टू डाइबडीस से ग्रस्त हैं, तो नॉर्मली आपका ट्रीटमंट तो कही न कहीं चल रहा होगा, इस परिशानी से आपको सेक्सौल प्रॉब्लम हुई, एक्चुली क्या है, जो सेक्सौल प्रॉब्लम के चार मुखे कारण, डाइबडीस, जिसे ब्लड शुगर कहते हैं, हाइपर टेंशन, जिसे उच्च रक्त चाप कहते हैं, प्रॉस्टेट की प्रॉब्लम और एक जादा कोलेस्टरॉल मतलब उबिस्टी की प्रॉब्लम, ये चार मुखे कारण है, इन कारणों से यौन समस्या जरूर होती है, चाहे हम कारण को सबसे पहले ठीक करना होगा, अगर आपकी बीमारी का कारण, मतलब आपकी एरेक्शन की प्रॉब्लम का कारण, टाइप 2 डायबिटीज है, तो हमें सबसे पहले उसकी, उस समस्या का समधान करना पड़ेगा, प्रॉपर आपकी मेडिसिन चलेंगी, जिसे आपका ज की मेडिसिन या फिर जो आपको इंसूलिन चल रहे हैं, वो दिये जाएंगे, इससे आपका शुगर लेवल कम हो जाए, और शुगर लेवल जब आपका कंट्रोल हो जाएगा, तो आपकी एरेक्शन की प्रॉब्लम की जो मेडिसिन से वो चलेंगी, इससे आपकी समस्या का स करना पड़ेगा, आपको फिजिकल एक्टिविटी बढ़ानी पड़ेगी, आपकी जो बड़ी वी शुगर है, उसे आप कंट्रोल कीजिए, और साथ में जो आपकी समस्या है, जैसे एरेक्शन की प्रॉब्लम की समस्या है, तो वो जो दवाईयां आपको चलेंगी, उससे आपको निश्यत रूप से लाब मिलेगा, मगर उसके लिए थोड़ा सा आपको एक्टिव होना पड़ेगा, आपने लाइफस्टाइल को सुधार करना पड़ेगा, अपने खान-पान को सुधार करना पड़ेगा, मैं गाजियवाद में प्रैक्टिस करता हूं, और अगर आ आपको कोई भी AUSHIDIDी की जरूत है, जो मेरे दौरा बताई गई है, अगर आपको नहीं मिलती है, आपके आघस पास दहीं मिलती है, तो हमार यह कोरियर की भी FACILITY है, आपके घर तक हम दवाई भी पहुचाते हैं, अगर आपको मेरी बताई हो ही जानकारी से लाब हो रहा है या आपको लगता है कि यह जानकरी आपके सुझाप के लिए बहुत अच्छी है या आप कोई और सुझाप देना चाते हैं तो comment box में जरूर लिखिए अगर आपको कोई और सवाल है तो वो भी आप जानकरी मांग सकते हैं अगर मेरी बताई हुई बात से आप प्रसन है या संतुस्ठ है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थेंक्यू